नमस्कार, मैं रविकांत और हमारे बगल में है एलजेपी रामविलास पार्टी के प्रवक्ता और नेता, मीडिया का काम देखते हैं, मीडिया के कह सकते हैं कि प्रभारी मीडिया के रूप में निशांत जी हैं और चंदन जी हैं। चंदन जी प्रवक्ता भी हैं और तमाम तरह की बयान बयानों को लेकर हमेशा सुर्खियों में रहते हैं। तो आज हम बिहार की सियासत में घटित घटनाक्रम वार्ड सचिव को लेकर जो बातें उठी है और वार्ड सचिव के दो साल वेतन न देने और चार साल के काम करा करके सात निश्चय को नीतीश कुमार के जमीन पर उतार रहे थे, तमाम बातें हुई और बीजेपी कार्यालय को घेर लिया गया और घंटों बंद किया गया। उसके बाद लाठीचार्ज और पानी की बौछारें छोड़कर भगाई गई। जिस बर्बरता के साथ वार्ड सचिव को हटाया गया, भगाया गया, उसको लेकर कैसे देखते हैं? मांझी और उपेंद्र कुशवाहा पर भी हम सवाल करेंगे।
देखिए, एक लाख चौदह हजार सात सौ जो वार्ड सचिव थे, पिछले चार साल से यह काम कर रहे थे। राज्य सरकार काम कराने के बावजूद इनको वेतन नहीं दी और संबंधित मंत्री सम्राट चौधरी जी के द्वारा एक निर्णय पे इनको हटा दिया गया। यह पिछले तेरह दिन से धरना पर हैं गर्दनी बाग में। लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय Chirag पासवान जी धरना स्थल पर गए थे और इनकी सारी मांगों को सुनकर माननीय मुख्यमंत्री जी को एक पत्र लिखा गया। माननीय मुख्यमंत्री जी से आग्रह किया गया कि इनकी जो जायज मांगे हैं इन पर माननीय मुख्यमंत्री जी विचार करें। और
Chirag पासवान जी पत्र देने गए थे, भेजे भेजे जी जी भेजे।
पत्र, हाँ, पत्र को, पत्र को तो भिजवाया जाता है ना, तो अब आप तो जानते हैं कि माननीय मुख्यमंत्री जी का क्या
अच्छा, मिलना क्यों नहीं चाहते हैं मुख्यमंत्री जी Chirag जी से, ऐसा क्या कारण रहा?
निजी द्वेष है, निजी द्वेष है, माननीय मुख्यमंत्री जी का हठ है कि Chirag पासवान जी का कोई भी विषय हो, हम तो दावे के साथ कह सकते हैं कि Chirag पासवान जी ने जितने भी पत्र जन सरोकार के माननीय मुख्यमंत्री जी को लिखे होंगे, माननीय मुख्यमंत्री जी एक भी पत्र को उन्होंने पढ़ा नहीं होगा। और वार्ड सचिव के भी संबंध में मैं ऐसा ही कह सकता हूं। तो यह देखिए, पिछले बारह दिन से जो यह धरना पर थे, धरना स्थल पर ना कम्बल की व्यवस्था, कड़ाके की ठंड पड़ रही है, ना अलाव की व्यवस्था, ना कोई वहां पर डॉक्टर की व्यवस्था।
मतलब ये सरकार नोटिस में ही नहीं
नहीं, नहीं, बड़ा बेचारे मायूस होकर, चूंकि बीजेपी के ही मंत्री सम्राट चौधरी जी हैं, तो भारतीय जनता पार्टी कार्यालय के सामने तकरीबन पचास हजार की संख्या में बड़ा शांतिपूर्ण बैठे हुए थे। और राज्य सरकार जिस तरीके से बिना बात किए हुए उन पे लाठी चार्ज, आंसू गैस के गोले छोड़े गए, वाटर कैनन का प्रयोग किया गया, दर्जनों वार्ड सचिव घायल हुए, उनका सर फटा, हाथ टूटा, महिलाओं के साथ इतने अभद्र व्यवहार हुआ प्रशासन के द्वारा।
बैठिए।
लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास इसकी तीव्र निंदा करती है। हम कहीं से हिंसा के पक्ष में नहीं हैं, वो चाहे राज्य सरकार के द्वारा हो या वार्ड सचिव के द्वारा अगर हुई होगी तो। इसमें देखिए बैठकर बात करने की जरूरत थी, राज्य सरकार को पहल करनी चाहिए थी और एक रास्ता निकालना चाहिए था। चूंकि वो भी गरीब हैं, वार्ड सचिव भी गरीब हैं। अगर मुख्यमंत्री पूरे बिहार में घूम घूम के अपने सात निश्चय का ढिंढोरा पीटते हैं, इस सात निश्चय का जो योजना है, ये कहते हैं कि प्रशांत किशोर के साथ ही बनाए थे, तो अगर इतना ही यह सक्सेस था, हम तो मानते हैं, लोक जनशक्ति पार्टी मानती है कि यह भ्रष्टाचार की जननी थी, लेकिन चूंकि बड़े-बड़े अधिकारी भ्रष्टाचार कर रहे थे फाइलों में और धरातल पे काम करने वाले जो ये लोग थे, ये वार्ड सचिव थे,
इनको वेतन नहीं दिया और दिख गया एक मैटर, दिखे।
हाँ दिख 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 गया। तो इनको देखिए आज जिस तरीके से पीटा गया दौड़ा दौड़ा के, हम लोग इसका बहुत घोर निंदा करते हैं। हम लोक जनशक्ति पार्टी वार्ड सचिव के साथ हैं। अगर सरकार इनकी मांग नहीं मानती है तो पार्टी इनके कंधा से कंधा मिलाकर पटना की सड़कों पर उतरने के लिए तैयार है।
आखिरी सवाल निशान जी, मांझी जी को लेकर है, ब्राह्मण और ब्राह्मणवाद को लेकर जिस प्रकार से वो विवादों में घिरे और आज भोज दिए और भोज में काफी रिस्ट्रिक्शन लगाए, इसको लेकर क्या कुछ कहेंगे? आपकी पार्टी का क्या स्टैंड है और आप क्या कुछ कहेंगे?
देखिए, सबसे पहले तो मांझी जी बहुत ही आदरणीय हैं और पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं प्रदेश के और काफ़ी उम्र दराज भी हैं। लेकिन इस बात को समझने की ज़रूरत है कि जिस तरीके का बयान उनके द्वारा दिया जा रहा है, ये कहीं ना कहीं जातीय भावनाओं को आहत पहुंचता है और किसी भी जाति के बारे में इस तरह की बयान नहीं होनी चाहिए।
और बार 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 वो अपशब्द कह रहे हैं और कह रहे हैं हम सौ सौ बार कहेंगे ब्राह्मणों,
लेकिन देखिए, ये चीज़ आप इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है कि हम पार्टी का जो गठबंधन है वो नीतीश कुमार जी के साथ है।
तो क्या ये नीतीश जी बुलवा रहे हैं?
बिल्कुल बिल्कुल, इसमें कहीं भी दो राय नहीं है। ये नीतीश कुमार जी के इशारे पे सवर्ण समाज को, ब्राह्मणों को टारगेट कर किया जा रहा है और प्रदेश में एक भ्रमिक स्थिति पैदा करवाई जा रही है।
धन्यवाद निशान जी ने कम शब्दों में काफी अच्छे से क्लियर। चंदन जी, मैं जानना चाहूंगा, उपेंद्र कुशवाहा लगातार ऐसे बयान दे रहे हैं बीफ को लेकर कि बीफ ऐसे है वैसे है, बीफ खाना चाहिए, ये करना चाहिए, मतलब ऐसे बयान विकास छोड़ करके कहीं और वाली बात करना, क्या ये भ्रमित करने वाली जदयू सस्पेंस नहीं क्रिएट कर रही है?
देखिए, जानबूझकर मांझी जी से यह बयान दिलाया गया ब्राह्मणों पे, गाली का यह एक वाक्य को जोड़ दिया गया, प्लांट कर दिया गया और एक शराब जो जहरीली शराब का विषय था वो भी प्लांट किया गया। देखिए, बिहार में विकास नाम का पहिया रुक गया है और माननीय मुख्यमंत्री जी बहुत होशियार हैं, वो एकदम सारा चीज को शिफ्ट करके एक तरफ कर दिए कि अब सारे मीडिया का ध्यान जो है वो चला गया आपको ये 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 गाली गलौज और ये बीफ और ये शराब। विकास के बारे में किसी का कोई चर्चा नहीं कर रहा है, 19 लाख रोजगार पे कोई चर्चा नहीं कर रहा है, सारा मीडिया बस इसके पीछे पड़ा हुआ है। ये मतलब आप समझ लीजिए कि हाँ उसी हाँ उसी खबर पे, चटपटा खबर है ना, लेकिन यहाँ पर 19 लाख रोजगार का बात था और आज देखिए एक लाख चौदह हजार सात सौ जो वार्ड सचिव हैं इनका रोजगार छीना जा रहा है।
हम लोग हम लोग हम लोग भी उसी उसी खबर पे आ जाते हैं।
यानी रोजगार का जो मापदंड, बेरोजगारी बिहार में इतना है, शशिकांत जी, कि अगर कोई पत्थर अगर आप फेंकिएगा तो किसी न किसी बेरोजगार पे ही गिरेगा। स्थिति ये है, यहाँ के जो नौजवान है, जो ब्रिलियंट माइंड है, जो पढ़ने लिखने वाला है, वो पलायन करने के लिए मजबूर है। बाहर में जाकर वो तैयारी कर रहा है, नौकरी का प्रयास कर रहा है, चूंकि राज्य में कुछ नहीं है, कोई रोजगार का माननीय मुख्यमंत्री जी ने सृजन नहीं किया। अब एक समाज सुधार का जो ढोंग है, ये एक ओढ़ के ये जा रहे हैं, चूंकि इसमें करोड़ों रुपया का भी भ्रष्टाचार जो है होगा। जहां माननीय मुख्यमंत्री जाएंगे वहां करोड़ों रुपया का भ्रष्टाचार होगा।
योजनाओं का वहां पर लाभ लेंगे।
हाँ,
अभी उपेंद्र कुशवाहा के बीफ वाले पर हमें आपकी पार्टी का स्टैंड चाहिए। चिराग पासवान की मतलब एलजेपी रामविलास पार्टी क्या सोचती है?
देखिए, उनके जो गठबंधन के सहयोगी हैं भारतीय जनता पार्टी, वो इस पे बेहतर बोल सकते हैं। अगर उपेंद्र जी बीफ खाना चाहते हैं तो जरूर खाएं, अपने घर में खाएं। और माननीय मुख्यमंत्री जी को भी इनको सलाह देना चाहिए, माननीय मुख्यमंत्री जी भी कभी टेस्ट करके देखें। तो जितने जदयू के नेता हैं, इस एक बार बीफ पार्टी करके देख लें, ये लोग अपना खिलाएं। कहाँ हम लोग इसमें कर रहे हैं, आप आप खाएं, अपने नेता को खिलाएं, अपने मुख्यमंत्री को खिलाएं, आप सबको खिलाइए, भारतीय जनता पार्टी को भी न्योता दीजिएगा। इसमें लोजपा रामविलास कहाँ से आ जाता है?
अभी के लिए मैं इतना ही कहूंगा। बिहार की तमाम पॉलिटिकल अपडेट्स में हम लगातार आते रहेंगे। चंदन जी हैं और निशान जी हैं, दोनों से हमने सवाल लिया और तमाम बातें जानी कि लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास पार्टी यानी कि चिराग पासवान की पार्टी क्या कुछ सोचती है और चिराग पासवान को लेकर भी कई सवालें थी। चिराग आज वार्ड सदस्य को लेकर भारी हंगामा हुआ, इन तमाम सवालों का जवाब चंदन जी और निशान जी ने मांझी से लेकर उपेंद्र कुशवाहा तक बताई है। हम उम्मीद करते हैं आप Jhakas Bharat देख रहे होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। मेरा नाम हुआ रविकांत, धन्यवाद।